जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों। काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं SSc GD का, आप सभी को पता है एग्जाम शुरू होने वाला है 10 जनवरी से। अब काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि सर एग्जाम सेंटर पर जाए तो क्या क्या लेके जाएं, कौन कौन से तो डॉक्यूमेंट्स लेके जाएं और उसके अलावा क्या क्या लेके जाएं, क्योंकि आप सभी को पता है कि आपका एक एग्जाम सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है और आने वाली 10 जनवरी से, अब आपके पास में ज़्यादा दिन भी नहीं बचे हैं, 10 जनवरी 2023 से आपका एग्जाम शुरू हो जाने हैं, जो कि चलने हैं 14 फरवरी 2023 तक लाड लो। अब जिन बच्चों के कई ऐसे बच्चे हैं जो पहली बार पेपर देने जाएंगे, कुछ ऐसे बच्चे हैं जो इसमें से कई बार एग्जाम दिए हुए हैं कंप्यूटर बेस्ड, तो उन सभी को पता है कि वहां पर क्या अलाउ होता है और क्या नहीं। लेकिन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है तो क्या पेन ले जाने की जरूरत है? बिल्कुल लेके जाने की जरूरत है, क्योंकि पेन नहीं लेके जाओगे तो रफ कार्य कैसे करोगे, यानी मैथ कैसे मिलाओगे, रीजनिंग कैसे मिलाओगे। कंप्यूटर पे एग्जाम जरूर होगा लेकिन पेन तो लेके जाना। डॉक्यूमेंट कौन कौन से लेके जाने, देखिए सबसे पहले तो आप चाहिए आपका आधार कार्ड ले लीजिए या कोई और डॉक्यूमेंट जिसकी डेट ऑफ बर्थ डीओबी, डीओबी यानी डेट ऑफ जो बर्थ है वो आपके जो फॉर्म में आपने जो भरी है वो होनी चाहिए उस पर, ठीक है। आपका नाम सेम होना चाहिए, आपके फादर का नेम सेम होना चाहिए जो आपके एडमिट कार्ड में होगा। साथ में आपका एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड तो लेके जाना ही है, एडमिट कार्ड के बिना कैसे एंट्री देंगे। एडमिट कार्ड और एक आईडी, यानी चाहिए आधार कार्ड ले लो या कोई और अदर आईडी ले लीजिए, कोई भी एक आईडी और एक आपका एडमिट कार्ड। उसके अलावा हो सकता है कि आपसे फोटो भी मांगे जाए, एक से दो आप फोटो भी ले सकते हैं साथ में। अगर मान लो आपके एडमिट कार्ड में स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देती है तो उसमें फोटो भी अटैच करने की आवश्यकता हो सकती है, तो एक से दो फोटो। उसके अलावा एक ओरिजिनल आईडी चाहिए, इसके अलावा दो ओरिजिनल आईडी की जरूरत नहीं है, नहीं एक ओरिजिनल आईडी। इसमें डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम, आपके फादर का नाम, मदर का नाम सेम होना चाहिए जो आपके एडमिट कार्ड में हो, तभी आपको प्रवेश दिया जाएगा। साथ में आप अपना पेन लेके जाइए। अब हाँ, काफ़ी बच्चे ये भी पूछते हैं कि सर रफ के लिए जो पेज है वाइट, क्या वो भी हम लेके जाए? नहीं, ये आपको परमिशन नहीं है, वो आपको एग्जाम सेंटर पे ही मुहैया कराया जाएगा। कई बार जैसे पिछली बार तो ऐसा हुआ कि पेन भी दिए गए, लेकिन आप पेन लेके जाना, क्या पता नहीं दिए जाए। आपको जो रफ पेपर है वो अलग से वहां दिया जाएगा, अंदर एक वाइट पेज दिया जाएगा जिसपे आप रफ कार्य कर सकते हो। तो ये मुख्य चीजें हैं, इसके अलावा और कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बाकी अपनी तैयारी और अच्छे से करिए। आप नज़दीकी 15 दिन बचे हैं तो उम्मीद करते हैं कि आप बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे लाडलो। जय हिंद, जय भारत।